Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज एक बेहतरीन आपके सामने बायोलॉजी का लेक्चर फिर से लेकर आ गया हूं और बहुत दिनों से आप लोग बोल रहे थे कि सर बायो का लेक्चर बहुत दिनों से नहीं आ रहा है, तो यार आ गया ना आपके डिमांड पे, क्योंकि यार हम आपके लिए कंटिन्यूस अलग अलग सब्जेक्ट्स के वीडियो रोज लेकर आते हैं। तो इसके लिए क्या होता है कि जो हमारे वीक होता है ना, एक वीक में तो आपको एक सब्जेक्ट के एक वीक में लगभग 3 से 4 वीडियो देखने मिल जाते हैं। तो बायोलॉजी का मंडे ट्यूसडे को आया होगा, I guess 2 से 3 दिन के गैप के बाद फिर से हम लेकर आ गए। लेकिन आपको कोई चिंता करने की जरूरत नहीं, क्योंकि आप लोगों का जो सिलेबस कंप्लीट करने का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो हमारा है, तो आपको बिल्कुल वो चीज सोचने की जरूरत नहीं है। बस डेली हम जो वीडियोस आपको दे रहे हैं उसको आपको कंटिन्यूअसली देखना है और जितना हो सके प्यार देना और जितना हो सके आप खुद उसको देख के कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करना है, ठीक है। तो कंटिन्यूअस आपको फिजिक्स का लेक्चर मिल रहा होगा, बायो का तो मिल ही रहा है, मैं बना रहा हूं, मैथ्स का भी मैं बना रहा हूं, आपको मिल रहा होगा, और केमिस्ट्री एक बचा हुआ सब्जेक्ट है तो वो भी आपको बहुत जल्द हमारे चैनल पे देखने मिल जाएगा, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। चलो आ जाते हैं टॉपिक पे। तो आज हम लेकर आ गए हैं बायोलॉजी के लिए अगेन जो चैप्टर नंबर 2 जिसका नाम है Systamtic of Living Organisms जो हमारा चल रहा था, तो आज उसका लेक्चर नंबर 6 पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों। और ये लेक्चर नंबर 6, ये चैप्टर बहुत बड़ा है, तो ये लेक्चर नंबर 6 तक हम पहुंचे, लेकिन और 3 से 4 लेक्चर लग सकते हैं दोस्तों इस चैप्टर को कंप्लीट होने में, क्योंकि ये चैप्टर बहुत बड़ा है। तो आज क्या पढ़ने वाले, आपको याद होगा कि हमने स्टार्ट किया था हमारा salient features of 5 kingdom system. और क्या होता है 5 किंगडम, ये आप अच्छी तरीके से समझ चुके होंगे अभी तक, नहीं समझे कोई बात नहीं। 5 किंगडम कौन कौन से होते हैं देखो ध्यान से। पहला किंगडम होता है किंगडम मोनेरा, किंगडम प्रोटिस्टा होता है, किंगडम फंगाई होता है, किंगडम प्लांटे होता है, किंगडम एनिमल है। ये टोटल 5 किंगडम होते हैं, मतलब पूरा का पूरा संसार जो बसा हुआ है लिविंग ऑर्गेनिजम्स का, वो यही 5 किंगडम के अंदर बसे हुए, करेक्ट है। इसके अलावा और कोई चीज नहीं है दुनिया में, लिविंग ऑर्गेनिजम्स की मैं बात कर रहा हूं। तो ऑलरेडी पहला जो किंगडम है जिसका नाम है किंगडम मोनेरा, ये हमने कंप्लीट कर दिया था प्रीवियस लेक्चर में, यानी लेक्चर नंबर 5 में हो गया होगा, तो आप जाके देख लेना, ठीक है। दूसरा जो किंगडम प्रोटिस्टा है वो आज के इस वीडियो में हम पूरा का पूरा कंप्लीट करने वाले हैं, यानी कि आप लोग बस थोड़ा सा वेट कीजिए और इस लेक्चर को पूरा स्टार्ट टू एंड देखिए ताकि आपको पूरा किंगडम प्रोटिस्टा समझ में आ जाए। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो किंगडम प्रोटिस्टा होता क्या है? सबसे पहले अगर आप किंगडम प्रोटिस्टा के बारे में पढ़ोगे तो kingdom Protista are unicellular animals and also are eukaryotic organism. इसका मतलब क्या होता है? यूनिसेलुलर का मतलब क्या होता है कि दुनिया में जीव जो होते हैं, जितने भी लिविंग थिंग्स होते हैं वो सेल से बनते हैं, और सेल्स जो होते हैं वो एक भी हो सकता है और मल्टीपल भी हो सकते हैं। लेकिन नाम में देखो क्या बोल रहा है, यूनिसेलुलर, मतलब सिर्फ और सिर्फ एक सेल होगा। तो सोच सकते हो कि ये छोटा छोटा माइक्रो ऑर्गेनिज्म कितना छोटा होगा कि हम उसको अपने नेकेड आई से देख भी नहीं पाए, हम अपनी खुली आंखों से उसको देख नहीं सकते। उसको देखने के लिए हमें कंपाउंड या तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की जरूरत होगी, करेक्ट है। ये समझ में आ गया। यानी कि ये प्रोटिस्टा नाम का जो ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आ जाते हैं, वो बहुत छोटे होते हैं साइज में, ठीक है। तो यूनिसेलुलर है, एक सेल से बना हुआ, और साथ ही में यूकैरियोटिक है। मैंने बताया था यूकैरियोट्स का मतलब क्या होता है। यूकैरियोटिक यानी कि जो सेल होगा, सेल के अंदर जो न्यूक्लियस होगा वो वेल डेवलप होगा, यानी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन is present, ठीक है। और जो इसके पहले किंगडम मोनेरा पढ़ा था वो क्या था? वो प्रोकैरियोट्स था, वो यूकैरियोट्स नहीं था, लेकिन ये यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। दूसरा चीज, ये जो किंगडम प्रोटिस्टा के जितने भी टाइप के ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये क्या करते हैं, it shows the link with fungi. यानी कि सोचो कि ये एक ऐसे ऑर्गेनिजम्स है जिनका कहीं ना कहीं कुछ कनेक्शन है, कुछ लिंक है, किसके साथ? फंगस के साथ भी हो सकता है, प्लांट्स के साथ भी हो सकता है, या फिर एनिमल्स के साथ भी हो सकता है। यानी कि भाई ये जो है ना, ये है तो यूनिसेलुलर वाले यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म, लेकिन वही यूकैरियोटिक के कैटेगरी में फंगस, प्लांट्स और एनिमल्स भी आते हैं। यानी कि कहीं ना कहीं ये दोनों क्या होंगे, दूर के रिश्तेदार होंगे, कहीं ना कहीं इन दोनों के बीच में क्या है, एक कनेक्शन है, करेक्ट है। अब वो कनेक्शंस क्या है, ये सभी चीज एक एक करके खोद के निकालेंगे, टॉपिक को टेंशन मत लेना, आप बस ध्यान लगा के देखते जाओ। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं कौन कौन से टाइप से प्रोटिस्टा में। तो सबसे पहला जो कनेक्शन है वो है प्लांट्स के साथ, यानी प्रोटिस्टा का प्लांट्स के साथ क्या कनेक्शन है, तो उसी को एक टॉपिक दे दिया गया है और ये हमारा एक कैटेगरी बन गया है जिसको हम बोलते हैं प्लांट्स लाइक प्रोटिस्टा। यानी प्रोटिस्टा जो होते हैं वो प्लांट्स जैसे भी होते हैं, तभी तो प्रोटिस्टा और प्लांट का लिंक है ना। तो प्लांट्स लाइक प्रोटिस्टा में क्या क्या विशेषताएं हैं वो हम लोग को ध्यान से यहाँ पे देखना है। सबसे पहले यहाँ पे देखोगे कि ये जो प्लांट्स लाइक प्रोटिस्टा होते हैं, it is also called as the chrysophytes. क्या कहते हैं इसको? क्राइसोफाइट्स। ये नाम जो होते हैं बहुत खतरनाक होते हैं बायोलॉजी में, इसको याद रख लेना दोस्तों, जितना हो सके इसका स्पेलिंग याद रख लेना। तो क्राइसोफाइट्स एंड इसको ऑल्सो कहा जाता है फाइटोप्लैंक्टन्स। फाइटोप्लैंक्टन्स क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये समुंदर के अंदर, पानी के अंदर रहने वाले प्लांट्स होते हैं जो प्रोटिस्टा होते हैं एक्चुअल में, करेक्ट है। तो इसके लिए इसको फाइटोप्लैंक्टन्स कहा जाता है। ओके, अब दूसरा इसका कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, क्या खासियत है? ये होते हैं माइक्रोस्कोपिक। माइक्रोस्कोपिक मतलब ऑब्वियसली ये हमें आंखों से दिखाई नहीं देंगे, इसको देखने के लिए माइक्रोस्कोप लगेगा, यानी इतनी छोटी साइज होती है। साथ ही में बोला है फोटोसिंथेटिक होते हैं भैया, यानी कि नाम में देखो क्वेश्चन क्या है हमारा, मतलब टॉपिक क्या है हमारा, प्लांट्स लाइक प्रोटिस्टा है तो प्रोटिस्टा, लेकिन प्लांट जैसे हैं, तो जब प्लांट जैसे होंगे तो ऑब्वियसली फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करते होंगे, तो इसीलिए ये फोटोसिंथेटिक होते हैं। और कहां पाए जाते हैं? मेनली पाए जाते हैं ओशियंस के अंदर, समुंदर, गहरा समंदर, महासागर जिसको बोलते हैं ओशियंस, उसके अंदर पाए जाते हैं ये ऑर्गेनिजम्स। क्लियर है। अब दूसरा चीज क्या बोल रहा है, मोस्टली रेफर्ड एज डायएटम्स, यानी कि ये जो प्लांट्स लाइक प्रोटिस्टा होते हैं इनको क्या कहा जाता है, डायएटम्स के नाम से भी जाना जाता है। और क्यों डायएटम्स बोलते हैं? डायएटम्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये ऑर्गेनिज्म का जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है वो एक सोप लाइक फिटिंग, यानी कि ऊपर नीचे एक साबुन जैसा कवच होता है, जैसे आपका वो होता है ना, आपका जो हम लोग हिंदी में उसको साबुनदानी कहते हैं, करेक्ट है। साबुन के ऊपर और नीचे एक प्लास्टिक का एक कोटिंग आ जाता है जिसमें हम लोग साबुन रखते हैं ताकि साबुन सूखा रहे। वैसे उसी प्रकार ये ऑर्गेनिज्म ना, ये सोप जैसा, साबुन जैसा ना, ऊपर नीचे क्या होते हैं, फिटिंग जैसा होता है, जो कि एक्चुअल में क्या होते हैं, सिलिका के कवर्स होते हैं। जो शेल्स आपने देखा है ना, करेक्ट है, आपने देखा है ना शेल्स, ठीक है, तो उसी प्रकार का क्या होता है, इनकी कवरिंग होती है। और यही चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, प्लांट्स लाइक प्रोटिस्टा। याद रखना, क्लियर है, याद रहेगा, एग्जाम्पल भी याद रखना, डायटम्स, क्लियर है, समझ में आ गया। डायग्राम आपको बुक में मिल जाएगा, वहां पे देख लेना, हमने नहीं बनाया डायग्राम क्योंकि ऑब्वियसली सेम ही होता है, तो आप जाके वहां से अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है, समझ में आ गया। ये हो गया हमारा सबसे पहला टॉपिक प्लांट्स लाइक प्रोटिस्टा। अब नेक्स्ट यहां पे देखोगे तो बहुत सारे टाइप के प्रोटिस्टा हैं, जैसे मैंने पहले ही बोल दिया। अब अगला जो टाइप का प्रोटिस्टा है वो कौन सा है, ये है भैया एनिमल लाइक प्रोटिस्टा। तो हमने देखा कि सर प्लांट्स जैसे भी प्रोटिस्टा होते हैं, अब एनिमल जैसे भी होते हैं क्या? यस यार, एनिमल्स जैसे भी प्रोटिस्टा होते हैं, लेकिन है तो प्रोटिस्टा ही ना। एनिमल्स की क्वालिटी रहेगी, एनिमल्स की कैरेक्टरिस्टिक रहेगी, लेकिन है तो प्रोटिस्टा। तो चलो देखते हैं इसकी क्या क्या खासियत है, क्या क्या इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है, वो हम देखते हैं। तो सबसे पहले यहां पे आप देखोगे इसको क्या कहा जाता है, it is also referred as the protozoans. ये शायद आपने नाम सुना होगा, प्रोटोजोआ, करेक्ट है, नाम सुना है बहुत बार। तो it is also called as the protozoans. क्या कहते हैं इसको? प्रोटोजोन्स कहते हैं। और इनके पास सेल वॉल की कमी होती है। कौन बताएगा मुझे कमेंट सेक्शन में कि इसके पास सेल वॉल क्यों नहीं है, सेल वॉल की कमी क्यों है, लैक ऑफ सेल वॉल क्यों है? सिंपल सा जवाब, सवाल का जवाब है यार, क्यों? एनिमल्स लाइक प्रोटिस्टा है and we all know that animals cell doesn't have cell wall, animals lack cell wall. Plants में होते हैं सेल वॉल, लेकिन एनिमल्स के सेल में नहीं होते। तो ऑब्वियसली सीधा सीधा जवाब मिल गया, क्योंकि ये जो प्रोटिस्टा है वो एक एनिमल जैसा है, एनिमल लाइक प्रोटिस्टा है, तो इसके पास भी सेल वॉल नहीं होगा। दूसरा क्या है, ये हेटेरोट्रॉप्स है। भाई हेटेरोट्रॉप्स का मतलब क्या होता है? अपना खाना खुद नहीं बना सकते। जैसे प्लांट्स के पास फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होता है, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करते हैं क्योंकि वो ऑटोट्रॉप्स है, लेकिन ये भैया क्या है, ये है हेटेरोट्रॉप्स। ये भैया के पास क्या है, पिगमेंट नहीं है, ये भैया के पास क्लोरोफिल नहीं है, तो कहां से बनाएंगे अपना खाना? तो ये दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, हेटेरोट्रॉप्स कैटेगरी में आ जाते हैं। और इसमें भी कई सारे टाइप्स आ जाते हैं, यानी जो एनिमल लाइक प्रोटिस्टा है इसमें कई सारे एग्जांपल्स आ जाते हैं, जैसे कि अमीबा आ जाता है, ठीक है ना, फ्लैजेला आ जाता है, फ्लैजेलेटेड प्रोटोजोन्स होता है। एक होता है अमीबॉइड प्रोटोजोन्स, दूसरा होता है फ्लैजेलेटेड प्रोटोजोन्स, और तीसरा होता है पैरामीशियम प्रोटोजोन्स। तो ये क्या होता है, इसको भी थोड़ा सा मैं डीप में चले जाता हूं। और पहली बात तो ये आप 11th standard पढ़ रहे हो, यानी कि ये जो डीप है वो एकदम भी डीप नहीं है जितना आप सोच रहे होंगे। हर गहराई का भी एक गहराई होता है, ठीक है ना, और एक हर पप्पा का भी एक पप्पा होता है जिसको हम क्या कहते हैं, दादाजी कहते हैं। तो सेम उसी प्रकार यहाँ पे चीजें हो रही है। अभी आप 11th में हो तो जो आपको अभी कंसेप्ट मिल रहा है उसका भी एक कंसेप्ट होगा, तो वो कब पढ़ोगे? जब 12वीं में। फिर उसका भी एक कंसेप्ट होगा, वो कब पढ़ोगे? जब आप ग्रेजुएशन करोगे, उस चीज को लेके आप आगे बढ़ोगे, करेक्ट है। तो हर एक चीज आगे आगे होती जाती है। जब आप हो सकता है उस सब्जेक्ट में जब पीएचडी कर रहे होंगे, हो सकता है उस चीज का भी गहराई आपको पढ़ना पड़े, उस चीज का भी कंसेप्ट पढ़ना पड़े। यानी कि जितने जो स्टैंडर्ड में हो आप लोग उस हिसाब से पहले कॉन्सेप्ट को पढ़ लेना। ऐसा नहीं है कि मुझे सब आज ही पढ़ना है, ऐसा मत समझो। जो जितना जरूरी है, जिस वक्त पे जरूरी है, वो उतना पढ़ना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो बस इतना आपको याद रखना है कि इसके अंदर भी तीन कैटेगरी होते हैं, अमीबॉइड प्रोटोजोन्स। अब ये जो अमीबॉइड प्रोटोजोन्स है इनके पास क्या रहेगा? ऑब्वियसली इनके पास रहेगा सूडोपोडिया। हम सब जानते हैं अमीबा के पास pseudopodia as a locomotory organ होता है, जिससे वो चलता भी है और अपना फूड को सक करता है, करेक्ट है। तो सूडोपोडिया जो है एज ए लोकोमोटरी ऑर्गन इसके अंदर प्रेजेंट रहता है। एंड साथ ही में आप देखोगे कि जो अमीबा की हम बात कर रहे हैं वो एक्चुअल में क्या होता है, it is a free living organism. Amoeba क्या है? It is a free living organism. लेकिन जो एंटामीबा होता है, जो कि अमीबा का एक टाइप है एंटामीबा, तो एंटामीबा क्या है? ये एक एंडोपैरासाइट है। एंडोपैरासाइट का मतलब क्या होता है, कौन बताएगा? एंडोपैरासाइट दो अलग अलग वर्ड है, जोड़ दो साथ में। एंडो का मतलब होता है अंदर, पैरासाइट मतलब जो किसी और के ऊपर डिपेंड करता है और उसी के अंदर जाके उसी को खाता है।
करेक्ट है। जैसे हमारे पेट में कीड़े होते हैं, इंटेस्टाइन्स में कीड़े होते हैं, डॉक्टर बोलता है ना ये दवाई खा लो अंदर के कीड़े मर जाएंगे, तो सेम उसी प्रकार अमीबा यानी इसके अंदर का जो पार्ट है एंटामीबा, ये एक एंडोपैरासाइट्स है, ठीक है। ये अंदर रहता है जानवरों के, हो सकता है किसी आप सी के अंदर जो ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर प्रेजेंट हो सकता है और उसी के अंदर का जो मैटर है उसको वो खाता है, करेक्ट है। अब ये जो है ना, ये जब किसी के अंदर प्रेजेंट रहेगा तो ये क्या पैदा करेगा, बीमारी पैदा करेगा ऑब्वियसली। तो ये एक बीमारी पैदा करता है जिसको हम लोग बोलते हैं अमोबिक डिसेंट्री। डिसेंट्री आप जानते ही हो, एक तरीके का लूज मोशन ही होता है, डिसेंट्री इंसानों को होता है। तो जब ये एंटामीबा जैसा एंडोपैरासाइट अगर किसी इंसान के इंटेस्टाइन्स या फिर स्टमक में आ गया तो वो एक बीमारी पैदा करेगा, एक डिसऑर्डर पैदा करेगा जिसको हम लोग बोलते हैं अमीबिक डिसेंट्री। ये याद रखना है आप लोगों को, ठीक है। सेकंड चीज, जैसा मैंने बोला कि दूसरा टाइप का कौन सा प्रोटोजोआ यहाँ पे, फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोआ। अब नाम में ही है फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोआ, तो इसका जो लोकोमोटरी ऑर्गन कौन रहेगा, फ्लैजेला रहेगा। जैसे अमीबा का क्या था, सूडोपोडिया, सूडोपोडिया था, लेकिन फ्लैजिलेटेड का क्या रहेगा, फ्लैजेला रहेगा, जो कि उसका लोकोमोटरी ऑर्गन रहेगा। एंड जो तीसरा एग्जांपल है हमारे पास वो है पैरामीशियम। पैरामीशियम ऑब्वियसली ये सब हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। पैरामीशियम का लोकोमोटरी ऑर्गन क्या होता है, क्या होता है दोस्तों, सीलिया, ये हमने पढ़ा है पहले भी। तो पैरामीशियम का लोकोमोटरी ऑर्गन सीलिया होता है और इसका एग्जांपल है ट्राइपेनोसोमा। क्या है, देखो स्पेलिंग टफ होते हैं तो इसका प्रोनाउंसिएशन भी टफ होगा, ठीक है। तो इसको कैसे बोलोगे आप, ट्राइपेनोसोमा। एंड ये एक ऐसा हमारा क्या है, प्रोटोजोआ का कैटेगरी का ऑर्गेनिज्म है जो कि एक डिसऑर्डर, एक डिसीज को कॉज करता है जिसको बोलते हैं स्लीपिंग सिकनेस, ठीक है। स्लीपिंग सिकनेस एक नाम का क्या है, डिसऑर्डर है जो कि ये जो प्रोटोजोअन्स है वो कॉज करते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि हमारा जो एनिमल लाइक प्रोटिस्टा है ये आपको समझ में आ गया होगा। बहुत बेहतरीन टॉपिक था, ये भी आपको लर्न कर लेना है बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। अब चलते हैं हमारे तीसरे टॉपिक के ऊपर। अब देखते हैं कौन से टाइप का प्रोटिस्टा आ रहा है। अब आ रहा है एक और टाइप का प्रोटिस्टा जिसको हम लोग बोलते हैं डीनोफ्लैजिलेट्स या फिर डाइनो बोल लो आप, जैसा आपका प्रोनाउंसिएशन है वैसा आप बोल सकते हो। तो डीनोफ्लैजिलेट्स या फिर डाइनोफ्लैजिलेट्स जैसा आपको बोलना है बोल लो। अब इसके कुछ क्या विशेषताएं हैं, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है, इसको समझो। सबसे पहली बात क्या बोल रहा है कि ये एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म है और एक्वेटिक में भी क्या है, मोस्टली मरीन, मतलब ये खारे पानी में रहते हैं। अब खारा पानी क्या होता है, या तो समुद्र होता है या तो महासागर होता है, यानी सीज होते हैं या तो ओशियंस होते हैं, करेक्ट है। तो वो उनमें रहते हैं, याद रखना। क्या रहेगा, ये जो डाइनोफ्लैजिलेट्स है ये एक्वेटिक है, मोस्टली मराइन में रहते हैं। और दूसरा फोटोसिंथेटिक होते हैं, यानी इनके पास फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स प्रेजेंट होंगे तभी तो ये फोटोसिंथेसिस प्रोसेस कर पा रहे होंगे। तो ऑब्वियसली ये कौन से कैटेगरी में आ गए, ऑटोट्रॉफ्स के कैटेगरी में आ गए। अब लेकिन इसमें भी एक ट्विस्ट है, आप देखना आगे जाके। अब इसमें क्या है, लोकोमोशन करने के लिए क्या है, पेयर ऑफ फ्लैजेला प्रेजेंट है, करेक्ट है। नाम में ही देखो डाइनोफ्लैजिलेट्स बोला है तो ऑब्वियसली इसके पास एक फ्लैजेला की जोड़ी है जिसके हेल्प से वो लोग लोकोमोशन कर पाते हैं, करेक्ट है। अब जैसे मैंने बोला कि ये क्या है, फोटोसिंथेटिक है ना, तो फोटोसिंथेटिक होगा तो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स भी प्रेजेंट होंगे। कौन कौन से कलर के पिगमेंट्स प्रेजेंट है, येलो प्रेजेंट है, ग्रीन है, ब्राउन है, येलो है, रेड है, ऐसे कई सारे आपको फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स देखने मिल जाएंगे इस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म के अंदर, करेक्ट है।
क्लियर है, याद रहेगा ये टॉपिक। अब एक और चीज, एग्जाम्पल क्या है डाइनोफ्लैजिलेट्स का, तो एग्जाम्पल है गोनियाउलैक्स। क्या है ये? गोनियाउलैक्स। देखो नाम कितना डिफिकल्ट है, मेरे को भी बोलने में तकलीफ हो रही है। तो क्या है गोनियाउलैक्स जो है ये एक टाइप का ऑर्गेनिज्म है, किस कैटेगरी का? डाइनोफ्लैजिलेट्स का एग्जाम्पल है। अब ये क्या करता है, ये एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है ना जो लगभग ना पूरे समुंदर को लाल बना सकता है। कैसे लाल बना सकता है? क्योंकि क्या होता है कि जब इसका जो पिगमेंट येलो, सॉरी माफ करना, रेड कलर का जब दिखता है ना, तो कभी कभी क्या होता है कि जो समुंदर है ना, समुंदर उसके अंदर एक पर्टिकुलर रीजन में, एक पर्टिकुलर जगह पे जहां पे ये ज्यादा मात्रा में प्रेजेंट रहेंगे, जहां पे ये जो हमारे डाइनोफ्लैजिलेट से बहुत ज्यादा प्रेजेंट है, तो जब उसका रेड पिगमेंट जब दिख रहा होगा तो because of the reflection of light उस पर्टिकुलर रीजन का जो पानी होगा ना वो लाल दिखाई देगा। तो इसीलिए कभी कभी उस समुंदर का एक पर्टिकुलर एरिया क्या दिखेगा आपको, रेड कलर दिखाई देगा। मतलब समुंदर कैसा बन जाता है, लाल कलर का दिखने लगता है, खूनी वाला लाल, करेक्ट है। लेकिन वो ब्लड नहीं होता, ये किसके वजह से होता है? Because of the pigmentation जो कि उसी के अंदर प्रेजेंट होता है। क्लियर है, समझ में आ गया? तो ये था हमारा डाइनोफ्लैजिलेट्स का टॉपिक। अब देखते हैं और कुछ बचा है क्या हमारा। तो अगला जो टॉपिक है दोस्तों वो यहां पे आप देख पा रहे हैं जो कि है fungus like protista, fungi like protista. अब प्रोटिस्टा में हमने जैसे आपको बताया था कि प्लांट्स भी हो सकता है, एनिमल्स भी हो सकते हैं, तो प्लांट हमने पहले ही देख लिया, एनिमल्स भी देख लिया, तीसरा हमने डाइनोफ्लैजिलेट्स भी देख लिया। अब एक और है कि फंगस जैसा दिखने वाला प्रोटिस्टा कौन सा होता है। तो ऑब्वियसली जब वो फंगस होगा तो यानी कि वो कौन से कैटेगरी यानी कौन से ग्रुप से बिलोंग करेगा, वो बिलोंग करेगा माइक्सोमाइसिटिस, ठीक है। माइक्सोमाइसिटिस एक ग्रुप होता है, जैसे एस्कोमाइसिटिस आपने सुना है ना, ये एग्जांपल 9-10 स्टैंडर्ड में आपने पढ़ा होगा। वैसे myxomycetes is the category, it is a group of fungus जिसमें ये पाए जाते हैं प्रोटिस्टा, ठीक है ना, फंगस लाइक प्रोटिस्टा। और ये मोस्टली क्या होते हैं, सैप्रोफाइटिक होते हैं। ये सभी लोग जानते हैं कि फंगस जो होते हैं वो सैप्रोट्रॉफ्स होते हैं, because वो अपना खुद का खाना खुद नहीं बना सकते, उनके अंदर पिगमेंटेशन नहीं होता है, वो ऑटोट्रॉफ्स नहीं होते, वो एक तरीके से हेटेरोट्रॉफ्स होते हैं, लेकिन वो एक सैप्रोफाइट्स होते हैं। इसका मतलब वो सिर्फ और सिर्फ डेड डीकेड ऑर्गेनिक मैटर के ऊपर सर्वाइव करते हैं। कहीं पे भी सड़ी हुई चीज, कहीं पे भी कोई बॉडी सड़ रही है, ठीक है ना, इस प्रकार से कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म से सड़ रहा है, डीके हो रहा है, तो उसके ऊपर वो कंज्यूम करते हैं और वो अपना खाना ग्रहण करते हैं वहां से, ठीक है। तो ये क्या है, सैप्रोफाइटिक ऑर्गेनिज्म है जो सूखी पत्तियां, जो डेड डिकेइंग लीव्स होती है ना, उसके ऊपर वो ग्रो करते हैं, करेक्ट है। और इनका जो बॉडी है, अगर इसका सेल की मैं बात करूं तो their cell aggregates to form a large cell mass, यानी कि उनका जो सेल्स है वो एक साथ इकट्ठा होकर लार्ज सेल मास बन जाता है, जिसको क्या कहते हैं, प्लास्मोडियम कहा जाता है, करेक्ट है, क्लियर है, याद रहेगा ये टॉपिक, ओके। अब चलते हैं हमारे आखिरी टॉपिक के ऊपर जो कि है यूग्लेनॉइड्स। आज का आखिरी टॉपिक इस लेक्चर का ध्यान में रख लेना, और ये जो प्रोटिस्टा के जो टाइप्स हम लोग पढ़ रहे हैं ना उसका भी आखिरी टॉपिक है, तो इसको याद रख लेना। आखिरी टाइप कौन सा है जिसका नाम है यूग्लेनॉइड्स। अब ये यूग्लेनॉइड्स क्या होता है कि ये भाई साहब, ये जो ऑर्गेनिज्म ये क्या होते हैं, it lack cell wall, यानी कि ये ऑर्गेनिज्म में सेल वॉल नहीं है, तो ऑब्वियसली सेल वॉल किसमें नहीं होता, एनिमल वाले कैटेगरी में, तो लगभग एनिमल वाला कैटेगरी, लेकिन फिर भी इसको सेपरेट रखा हुआ है। तो क्या है, lack cell wall, cell wall की कमी है, लेकिन अगर सेल वॉल की कमी है तो सेल कमजोर हो जाएगा, तो सेल को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ तो होगा। तो यहां पे सेल को प्रोटेक्ट करने के लिए एक टफ कवरिंग है, उसके ऊपर एक कवच है, टफ कवरिंग है, वो कवरिंग किससे बना हुआ है, प्रोटीनिशियस मटेरियल से, प्रोटीनिशियस पेलिसेट से बना हुआ है, पेलिकल से बना हुआ है, क्लियर है। अब इसके पास लोकोमोशन के लिए दो फ्लैजेला है, एक शॉर्ट होगा और एक लॉन्ग होगा। तो याद रखना आपको, it has two flagella, one short one long. And also जैसे मैंने बोला कि सेल वॉल नहीं है मतलब एनिमल वाला होगा, और एनिमल वाला होगा तो ऑब्वियसली हेटेरोट्रॉफ्स होगा, तो हेटेरोट्रॉफ्स है। लेकिन इसमें भी एक और कैटेगरी क्या है पता है, ट्विस्ट क्या है इसमें पता है कि ये जो हेटेरोट्रॉफ्स है लेकिन जब लाइट नहीं रहेगा तब ये हेटेरोट्रॉफ्स है, मतलब चालाक आदमी है। ये जो ऑर्गेनिज्म है बड़ा चालाक है, जब लाइट नहीं मिल रहा है उसको तो खाना कहां से बनाएगा, ऑटोट्रॉफ्स नहीं है ना, लाइट नहीं मिल रहा है, तो जब लाइट नहीं है तब बन जाता है ये हेटेरोट्रॉफ्स। जब लाइट नहीं है तब बन गया ये हेटेरोट्रॉफ्स, लेकिन जब लाइट उसको मिल रहा है तब वो अपना पिगमेंट को प्रोसेस कर सकता है लाइट के प्रेजेंस में, और वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को वो परफॉर्म कर सकता है। यानी कि क्या है, कहीं ना कहीं ये दोनों काम कर सकता है, लाइट के एब्सेंस में हेटेरोट्रॉफ्स भी बन सकता है और लाइट के प्रेजेंस में पिगमेंट को प्रोसेस करके फोटोसिंथेटिक भी बन सकता है। ये आपको ध्यान में रखना है। एग्जाम्पल क्या है याद रखना, Euglena. Euglena is the best example. ये पूछता भी है, इसका डायग्राम भी पूछता है, तो देख लेना बुक से आपको देखने मिल जाएगा, अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लेना। और इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक है ये होता है समाप्त। तो आज हमने क्या क्या पढ़ लिया, आज हमने जितना भी टाइप का प्रोटिस्टा था, प्रोटिस्टा क्या होता है उसके जो 5 टाइप थे ये हमने पूरा क्लियर कर दिया। तो इसी के साथ आज का लेक्चर समाप्त करता हूं, लेकिन और भी बहुत सारे टॉपिक्स किंगडम के बचे हुए हैं। तो आज हमने 2 किंगडम पढ़ लिया, मोनेरा पढ़ लिया पहले ही, आज पूरा प्रोटिस्टा पढ़ लिया, अब बचा है फंगस, फिर बचा है प्लांट्स और बचा है एनिमल्स। तो ये सभी चीज हम लोग पढ़ लेंगे और पूरा पूरा चैप्टर लगभग 2 से 3 लेक्चर्स में कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन आपको क्या करना है, हमारे साथ बने रहना है, प्यार दिखाते रहना है और सपोर्ट करते रहना है। चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज कॉमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.